नमस्कार सभी को, मेरा नाम अनुज है। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई ढंग से कर रहे होंगे। तो ये जो वीडियो होने वाला है, यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे कुछ स्ट्रेटजी। किस चीज़ की स्ट्रेटजी यहाँ पर डिस्कस करेंगे हम? इंग्लिश की स्ट्रेटजी, ठीक है। इंग्लिश की स्ट्रेटजी यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस, कैसे कैसे, क्योंकि देखिए अभी अगर आप देखें तो करीब करीब आपके एग्जाम का कितना टाइम बचा है। आपके एग्जाम का अगर अप्रोक्स देखें तो आपका एग्जाम का बचा है सिर्फ वन मंथ, ठीक है, कह सकते हैं कि वन मंथ बचा है आपके एग्जाम का। तो इस टाइम में कैसे कैसे सारी चीज़ें कवर की जा की जाएँ, या फिर कैसे कैसे चीज़ों को बूस्टअप किया जाए, या फिर जो लोग पढ़ चुके हैं। देखिए मेरे हिसाब से बच्चे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो तीन क्वालिटी के होते हैं। कैसे? एक तो फर्स्ट क्वालिटी जो होती है कि जो लोग होते हैं जो मतलब फॉर्म भरते हैं और शिद्दत से अपनी प्रिपरेशन में लग जाते हैं दब के, यानी बस क्या है कि उन्हें उन्हें बस एक ही चीज़ दिखती है, उनका सिलेक्शन, ठीक है। सेकंड क्वालिटी होती है कि जो लोग होते हैं ठीक है पढ़ाई करते हैं, कर रहे हैं, यानी ये जो ये वाले हैं इनका सिलेबस है पूरा कंप्लीट, यानी ये तो पूरा कंप्लीट कर चुके हैं अपना सिलेबस, यानी सेकंड क्वालिटी वाले हैं, इनका सिलेबस चल रहा है थोड़ा सा, मतलब इतने एंथुसियास्टिक हैं पढ़ने के लिए, पर उतने नहीं जितने फर्स्ट वाले के कंपेयर में, ज़्यादा ज़्यादा नहीं है, मतलब कि ठीक है हाँ पढ़ रहे हैं, सिलेबस चल रहा है, उतना सीरियस नहीं है। और थर्ड वाले ये ऐसे भाई साहब हैं जिन्होंने पढ़ना अब तक स्टार्ट किया ही नहीं है, यानी ये सोच रहे हैं कि अब चलो अब एक महीना रह गया पढ़ लेते हैं। तो इन्हें मैं कहता हूँ कुएं के मेंढक, है ना, इन्हें मैं कहता हूँ कुएं के मेंढक नहीं, सॉरी बरसात के मेंढक, इन्हें मैं बरसात के मेंढक कहता हूँ। क्यों? एग्जाम आता है उससे एक महीने पहले जागते हैं, फिर कहते हैं कि सर सर बताइए कुछ एक, एक महीने में। तो ये तीन क्वालिटी के बच्चे हैं यहाँ पर, स्टूडेंट हैं हमारे। अब इन्हें कैसे मतलब इस स्ट्रेटजी से अलग अलग फायदा होने वाला है। ये जो फर्स्ट क्वालिटी वाले बच्चे हैं इन्हें फायदा होगा, ये अपनी प्रिपरेशन को इस स्ट्रेटजी से क्या कर सकते हैं, ये बूस्टअप कर सकते हैं, ठीक है, ये बूस्टअप कर सकते हैं इस स्ट्रेटजी से। दूसरे बच्चे जो हैं, ये जो सेकंड क्वालिटी वाले हैं, ये क्या कर सकते हैं, ये अपनी जैसे मान लिया जो मैं टॉपिक्स बताने वाला हूँ, कौन से टॉपिक्स फर्स्ट प्रेफरेंस में होने चाहिए, कौन से टॉपिक्स सेकंड में होने चाहिए, कौन से सबसे बाद में पढ़ने चाहिए, तो ये वहाँ पे उन्हें मतलब जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उन्हें पढ़ के क्या है अपना टाइम बचा सकते हैं। वही ये जो भाई साहब हैं इनका तो क्या है कि ये तो राम भरोसे वाले टाइप है, ठीक है, तो इनका क्या है, इन्हें जो बता दिया, जो स्ट्रेटजी फॉलो कर ली तो शायद सक्सेस हो जाए, नहीं तो भाई वो तो राम भरोसे है ही इनका, ठीक है। तो तीन क्वालिटी के स्टूडेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इसमें मैं आपको कैटेगराइज करूंगा आपके सारे टॉपिक्स की, कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन से टॉपिक से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किससे और किसे आपको सबसे बाद में पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं जो यहाँ पर रखने वाला हूँ पैसेज। क्यों रख रहा हूँ पैसेज? क्योंकि देखिए अभी पूरा कितना टाइम बचा है आपके एग्जाम का, आपके एग्जाम का बच रहा है एक मंथ। तो इसमें आप अगर आप अगर आप यूपी, क्योंकि देखिए मोस्टली क्या है कि बच्चे जो प्रिपरेशन करते हैं वो यूपी से और बिहार से हैं, ठीक है, यूपी और बिहार से हैं, और इन बच्चों के साथ एक प्रॉब्लम होती है, वो क्या, वो इंग्लिश की, ठीक है। मैं भी यूपी यूपी बोर्ड से पढ़ा हूँ तो मुझे भी हुई थी, ठीक है। तो इंग्लिश की इनके साथ परेशानी होती है तो मैं इनका दुख दर्द समझ सकता हूँ पूरे अच्छे तरीके से, मैं भी हिंदी बोर्ड से पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है। तो इंग्लिश की सबसे ज़्यादा परेशानी होती है और इन्हें क्या है कि ढंग से गाइडेंस वाला नहीं मिल पाता कोई। तो मैं बताता हूँ कि सबसे पहले पैसेज से, पैसेज आपसे आपके चार क्वेश्चन आने वाले हैं, चार या पाँच ये वेरी करेंगे एग्जामिनर के हिसाब से, किसी में चार होते हैं किसी में पाँच होते हैं, ठीक है। तो चार क्वेश्चन मैं आपको लेके चल रहा हूँ, तो चार क्वेश्चन आपके यहाँ पर पैसेज से आने वाले हैं, प्लस एक क्वेश्चन आता है आपका जंबल वर्ड से। किससे आता है आपका एक क्वेश्चन? जंबल वर्ड से, यानी आपको तीन चार सेंटेंस दे देगा और उसमें क्या है कि आपको वो पूरे उन्हें ऑर्डर में लगाना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे यानी कि आपको पाँच क्वेश्चन पूरे आप किस चीज़ से कवर सक, कर सकते हैं अपने रीडिंग, रीडिंग स्किल से। अगर आपकी रीडिंग स्किल डेवलप है या फिर आप रीडिंग करते हैं तो आप आराम से इन क्वेश्चन को कर जाएँगे। अच्छा, अब एक चीज़ है कि जिनकी डेवलप नहीं है, जो क्योंकि मोस्टली बच्चे तो ऐसे ही हैं, तो उन्हें अब क्या करना है, क्योंकि एक महीना बचा है, तो आपको मेन स्ट्रेटेजी बताता हूँ उन्हें अब क्या करना है। उन्हें करना है कि आज से ही, यानी कि आज से तो नहीं, अब ये वीडियो जो है शाम को आपको मिलेगा, आपको कल से ही स्टार्ट करना है कि आप रोज एक घंटा दें, किसे? पैसेज को एक घंटा दें, यानी रीडिंग को। इसमें आपको पैसेज की प्रैक्टिस नहीं करनी है, इसमें आपको कोई एक आर्टिकल कोई भी उठा लेना है और उसकी क्या करनी है, उसकी आपको रीडिंग करनी है इसमें, ठीक है, रीडिंग करनी है पूरा। इसमें आपको वन आवर देना है, इसके लिए कितना देना है इसका टाइम, आपको वन आवर देना है और इसमें आपको उसकी रीडिंग करनी है। और एक बार मतलब इतना बड़ा आर्टिकल नहीं लेना है कि भाई साहब एक घंटे तक पढ़ते जा रहे हैं कंप्लीट ही नहीं हुआ, इतना बड़ा आर्टिकल लेना है कि आप उसे 10 से 15 मिनट में पढ़ पाएं, एक बार समझ में ना आए दो बार पढ़ें, तीन बार पढ़ें, चार, चार बार पढ़ें, जब पूरा समझ में आ जाए then उसके बाद आप उसे छोड़ सकते हैं, उसमें वोकेबलरी निकालें और उन्हें रिविजन करते रहें, ठीक है। दूसरी चीज, आपको आधा घंटा किसके लिए देना है, आधा घंटा देना है आपको आपके पैसेज प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। रोज एक, एक या दो पैसेज लीजिए, उन्हें पूरा पढ़िए और उसका थोरोली प्रैक्टिस कीजिए। यानी आपको आज से ही क्या देना है, डेढ़ घंटा इसके लिए अलग से बांध लीजिए, बिल्कुल, ठीक है, डेढ़ घंटा इसके लिए अलग से एक तरीके से लगा लीजिए। फिर इससे फायदा क्या होगा, यहाँ पर आपके छह, सॉरी पांच नंबर यहाँ पर आपके निकलने वाले हैं। क्यों निकलने वाले हैं? पूरा रीडिंग मैंने जैसे बताया था, एक नंबर का जंबल, जंबल वर्ड और चार नंबर के आपके पैसेज आएंगे, तो आपके यहाँ से पांच नंबर पूरे निकलने वाले हैं। और पांच नंबर अपने आप में बहुत बड़ा मतलब एक नंबर है according to exam, exam point of view, है ना। तो पांच नंबर आपके यहाँ से निकल जाएंगे इंग्लिश में। चलिए अब आगे बात करते हैं जो टॉपिक्स हैं हमारे ग्रामर के। तो अगला हम मैं बताता हूं आपको कि नरेशन, ठीक है, ये हमारा नरेशन और एक्टिव पैसिव, यानी ये तो ऐसे टॉपिक हैं कि भाई साहब दुनिया इधर से उधर हो जाएगी लेकिन ये टॉपिक आना बंद नहीं होंगे Airforce के एग्जामिनेशन में, ठीक है। एक्टिव पैसिव ये टॉपिक है हमारे, ओहो यार ये बड़ी दिक्कत होती है लिखने में, ठीक है। एक्टिव नरेशन और एक्टिव पैसिव है, यहां से आपका एक नंबर का नरेशन आता है और एक नंबर का एक्टिव पैसिव आता है, ठीक है। तो ये भी आपको पढ़ने हैं मुश्किल से, अगर आप इनके रूल्स पढ़ेंगे दोनों के, मैं तो कहता हूँ दो दिन में पढ़ सकते हो, लेकिन अगर थोड़ा बच्चा कम जानता है तो चलो मैं, मैं लगा लेता हूँ पाँच दिन, यानी आज क्या चौदह तारीख है, तो आप बीस तारीख तक इनके रूल्स खत्म कर लीजिए, इन एक्टिव नरेशन और एक्टिव पैसिव के, और उसके बाद, उसके बाद जितना भी आपका टाइम बचेगा, यानी फॉर एग्जांपल आपके 25 डेज बचते हैं, तो उसमें क्या है रोज रोज आधा घंटा लगा लीजिए और आधे घंटे में दस क्वेश्चन एक्टिव पैसिव के और दस क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट के रोज कीजिए और आपका आराम से कवर हो जाएगा। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप यहाँ इसे बिल्कुल आराम से कवर कर जाएंगे और आपके एग्जाम में तो इतना बड़ा लेवल का क्वेश्चन भी नहीं आता नरेशन और एक्टिव पैसिव से, ठीक है। तो आपके यहाँ पर कितने नंबर हुए, पाँच छः सात आपके यहाँ पर नंबर आराम से आराम से हो जाएंगे। इसमें कुछ इतनी मेहनत भी करने की जरूरत नहीं है, यानी आप दो घंटे अगर आज से ही दो घंटे पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, दो घंटे इसके लिए देते हैं, तो आप आराम से कर सकते हैं। बाकी अब मैं अब आगे आता हूँ ग्रामर की तरफ, और कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है। अब हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है यहाँ पर आर्टिकल का, आर्टिकल, ठीक है। आर्टिकल भी आपको क्या है, यहाँ से भी आपका या तो एक फिल इन the blanks से ही ज़्यादातर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है, फिल इन the blanks में आपका क्वेश्चन आता है एक मार्क्स का, ठीक है, एक मार्क्स का यहाँ से क्वेश्चन आता है आपका फिलअप में। तो आप इसे कैसे पढ़ेंगे, और इसमें भी आर्टिकल से भी उतना डीप जाके नहीं पूछता, इसमें क्या है आपका मोस्टली एक्सेप्शन रूल जो होते हैं वहां से आपके क्वेश्चन आते हैं, मोस्टली एक्सेप्शन रूल होते हैं, वहां से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं आर्टिकल में। तो क्या है कि आप इसे भी दो दिन में आराम से खत्म कर सकते हैं, आर्टिकल का जो टॉपिक है दो दिन में यहाँ इसे खत्म कर सकते हैं बिल्कुल आराम से, कुछ भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। आर्टिकल, उसके बाद है आपका topic subject verb agreement, most important topic, यानी आप ग्रामर की, इसे इंग्लिश ग्रामर की रीड कह सकते हैं बिल्कुल, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ठीक है। ये क्या है, यहां से भी आपको, यहां से एरर फिलअप में तो क्वेश्चन मिल ही सकता है और एरर में भी आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, ठीक है, यानी फिलअप में और एरर में दोनों में इसके आने के चांसेस होते हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से। तो इस इस टॉपिक को भी कर लीजिएगा। इस टॉपिक को भी करने में अगर आप करेंगे, कुछ इसमें थोड़े बहुत ही रूल्स हैं, यानी मेरे हिसाब से अगर आप करें तो बिल्कुल डीपली थोड़ा सा जाके पढ़ेंगे तो 25 या तीस के करीब इसमें रूल होंगे, उन्हें पढ़ लीजिएगा, वहां से आप आराम से कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी आराम से कवर हो जाएगा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आपका। अब आगे देखते हैं, मेनली जो इसके बाद टॉपिक आता है आपका वो है टेंस का। उसके बाद आपका किस चीज का टॉपिक आता है, ये आपका टेंस का टॉपिक आता है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका टेंस का। इसमें इसी इसमें से क्या है, इसमें भी आपका या तो आपके फिलअप में भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, फिलअप में भी आपका क्वेश्चन आ सकता है और एरर में भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसे ये भी मतलब इसे भी आप एक, एक या दो मार्क्स का आप इसे लगा के चल सकते हैं। देखिए आपके एग्जाम में क्या होता है कि ऐसा नहीं है कि मतलब पूरा पेपर आपका फिक्स है, यानी फिक्स नहीं है कि ये ये क्वेश्चन आएंगे ऐसे ऐसे आएंगे, क्वेश्चन वेरी करते हैं, यानी हर यानी फर्स्ट शिफ्ट में कैसा कैसे क्वेश्चंस आएंगे, सेकंड शिफ्ट में कैसे क्वेश्चंस आएंगे। फॉर एग्जांपल कि आपके फर्स्ट शिफ्ट में क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन से क्वेश्चन पूछता है, फॉर एग्जांपल ट्रांसफॉर्मेशन से क्वेश्चन पूछ लिया, तो ये जरूरी नहीं है कि आपका सेकंड शिफ्ट में भी ट्रांसफॉर्मेशन से क्वेश्चन आए, ठीक है। तो ये कुछ टॉपिक हैं जो वेरी करते हैं। बाकी कुछ टॉपिक ऐसे हैं जैसे आपका पैसेज हो गया और आपका नरेशन और एक्टिव पैसिव हो गया, ठीक है, ये क्या है बिल्कुल फिक्स है, इनसे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं टेंस की, यहाँ से आपके दो, दो नंबर आराम से निकल सकते हैं। मुश्किल से अगर आप पढ़ें तो तीन दिन का टॉपिक है, बाकी उसके बाद प्रैक्टिस स्टार्ट कीजिए। देखिए क्या है कि बच्चे क्या है रूल ज्यादा पढ़ते हैं, प्रैक्टिस कम करते हैं, यानी प्रैक्टिस इन द सेंस कि आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जितनी ज्यादा से ज्यादा करोगे रूल तो अपना आप याद हो जाएंगे। यानी रूल मैं कहूँ तो अगर तीन से चार दिन में एक टॉपिक को खत्म किया जा सकता है, उसके बाद जितना हो सके प्रैक्टिस करो, क्योंकि प्रैक्टिस ही आपके वहाँ पे काम आने वाली है। रूल आपको याद है लेकिन आपको इंप्लीमेंट करना नहीं आता तो उसका कोई फायदा ही नहीं है, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करो, तीन से चार दिन में इस टॉपिक को खत्म कर सकते हो और उसके बाद प्रैक्टिस करो दबा के टेंस की। अब अगला टॉपिक देखते हैं अपना। अगला टॉपिक क्या है हमारा? अगला टॉपिक होगा, इसमें हम वर्ड फॉर्मेशन एक तरीके से क्वेश्चन आता है। वर्ड फॉर्मेशन, जैसे वर्ड फॉर्मेशन में आपसे क्या पूछा जाता है, जैसे आपसे कह देगा कि आपको एक नाउन दे देगा और क्या कहेगा उसमें कि आप इसका एडजेक्टिव बना दो, या फिर कोई एडजेक्टिव दे देगा उससे क्या, उसमें क्या देगा कि आप इसका नाउन बना दो, ठीक है। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वर्ड फॉर्मेशन में, नाउन से आपसे एडजेक्टिव बनवा लेता है। और ये क्या है, इस ये भी एक नंबर का बिल्कुल आता ही आता है आपके एग्जाम में। और ये बच, क्योंकि देखो बच्चे बड़े परेशान होते हैं इसके लिए, मुझे लगता है कि कोई वीडियो पे को, कोई ऐसा वीडियो नहीं है जो आपको वर्ड फॉर्मेशन के बारे में जिसने पढ़ा रखा हो। तो मैं सोच रहा हूँ कि आपको एक या दो वीडियो में मैं इसे ख़त्म कर दूंगा और उसमें आपको मोस्ट प्रोबेबली यानी आप उससे 95 क्वेश्चन परसेंट क्वेश्चंस आप कवर कर पाएंगे। क्योंकि क्या होता है इसमें भी जो जैसे ये है, ठीक है, इसमें T I O I O N last में है, तो इसका मतलब ये फॉर्मेशन क्या है, एक नाउन है, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ मतलब इसके लिंक्स होते हैं, प्रीफिक्स और सफिक्स से, प्रीफिक्स से हम इसे पहचान लेते हैं, प्रीफिक्स और सफिक्स से कि क्या है ये, इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या होगा, ठीक है। 95% उसके क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा। एक मार्क्स का यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे अब मतलब बिल्कुल पूछा जाता है, ठीक है। अब अगला टॉपिक क्या है हमारा, अगला टॉपिक है हमारा कंजंक्शन। अगला टॉपिक है हमारा कंजंक्शन। इसमें भी क्या है, आपके फिलअप वगैरह में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें आपसे पेयर्स होते हैं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पेयर्स होते हैं, उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यार ये लिखने का पता नहीं कब हैबिट पड़ेगी, मतलब धीरे धीरे पढ़ तो रही है, सुधर तो रहा है, ठीक है। कंजंक्शन इसमें आपसे पेयर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं? पेयर्स से। तो जैसे पेयर होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, या कल भी मैं, कल जब मैंने एरर का सेशन लिया था तो उसमें बताया था मैंने आपको कि बोथ के साथ क्या चलता है, बोथ के साथ एंड चलता है, ठीक है। ऐसे पेयर से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे मैंने बताया था कि नाइदर के साथ नोर चलता है ना, आइदर के साथ और चलता है, not only but also, ऐसे ये पेयर्स होते हैं, इनसे क्वेश्चन कंजंक्शन में पूछे जाते हैं। आपके एरर में भी आ सकते हैं और फिलअप में भी आ सकते हैं, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे सर सब कुछ तो बताया जा रहा है, छुड़वा क्या रहे हो? बेटा बताऊंगा क्या छुड़वा क्या रहा हूँ, छोड़ना नहीं है, मतलब सबसे बाद में उन्हें प्रेफरेंस देना है। तो देख लो अब क्या है कि इसके बाद एक और लास्ट टॉपिक आता है जो इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो क्रूशियल है अपने आप में, उन टॉपिक्स की मैं यह बात करूं। लास्ट है प्रोनाउन, इसे भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। प्रोनाउन क्योंकि इसमें भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिलअप में पूछ सकता है, फिर एरर में पूछ सकता है। तो प्रोनाउन भी आप पढ़ लीजिएगा, इसे भी नहीं छोड़ना। अब इसमें छोड़ना यानी कि सबसे बाद में छोड़ना कुछ नहीं है, प्रेफरेंस बाद में देना है, यानी पढ़ना तो उन्हें भी है लेकिन सबसे बाद में उन्हें प्रेफरेंस देना है, क्योंकि उनसे वहां से क्वेश्चन आने के चांसेस प्रोबेबली मतलब काफी कम है। तो अब देखते हैं नाउन हो गया एक तो, ठीक है, और आपका एडजेक्टिव हो गया, ठीक है, और आपका एडवर्ब हो गया। आप इन टॉपिक को क्या है कि इन टॉपिक को आप बाद में प्रेफरेंस दे सकते हैं, यानी इन्हें आप बाद में पढ़ सकते हैं। देखिए मैंने बताया था तीन क्वालिटी के बच्चे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। ये लोग जो है फर्स्ट वाले, तो ये लोग तो पढ़ ही चुके होंगे इन टॉपिक्स को, कोई दिक्कत ही नहीं है उन्हें तो भाई, ठीक है। सेकंड वाले क्या है कि कुछ लोगों क्या है कि इन टॉपिक को पढ़ चुके होंगे या फिर सोच रहे होंगे कि अब पढ़ेंगे, तो उनके लिए क्या सजेशन है, उनके लिए सजेशन है कि इन टॉपिक्स को ना पढ़ के उन टॉपिक्स को पढ़ो जो मैंने पहले आपको बताए, पहले उन्हें कंप्लीट कर लो, उसके बाद इन पे आ जाओ। और तीसरे वाले हैं भाई, इन्हें तो मैं कहूँगा आप छोड़ ही दो इन टॉपिक को, क्योंकि एक महीना है तो इतना कुछ नहीं हो पाएगा। तो एक थर्ड वालों को मैं कहता हूँ आप मत पढ़ना इन टॉपिक्स को, ठीक है। बाकी आगे बात करते हैं अब हम वोकेबलरी की। क्या है कि देखिए अब क्या है, मैं आपको बताऊं कि इतना वास्ट जो है वोकेबलरी का जो होता है कि बहुत काफ़ी वास्ट होता है, लेकिन Airforce पॉइंट ऑफ व्यू से उतना वास्ट नहीं होता। यानी वो क्या है कि इतना वास्ट, यानी आपके जो डेली यूज में जो वर्ड्स होते हैं मेनली उन्हीं से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, डेली यूज वाले वर्ड। कभी कभी क्या है थोड़ा आपसे हार्ड पूछ लेता है, लेकिन डेली यूज में मोस्टली वाले डेली यूज वाले वर्ड ही आपसे पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपका क्या है कि आपको एक तो क्वेश्चन एंटोनियम से पूछता है, एक सिनोनियम से पूछता है, एक इडियम फ्रेज से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, इडियम फ्रेज, और एक आपका ओ डब्ल्यू एस यानी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो एंटोनियम, सिनोनियम, इडियम और ओ डब्ल्यू एस यानी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। तो इसमें क्या है, हमने एक सीरीज चलाई थी लास्ट टाइम वोकेबलरी की, उसमें मैंने आपको, हमने आपको क्या कराया था, सिनोनियम्स कराए थे सबके। तो सिनोनियम वो तो पता ही है, मैंने आपको बता रखा, अगर सिनोनियम आपको पता था एंटोनियम आराम से निकाल ही लोगे, ठीक है। तो मैंने उसमें करवाए थे। तो अगर जिसने उस सीरीज को फॉलो कर रखा है तो फिर तो उसे दिक्कत नहीं होगी वोकेबलरी में। बाकी इडियम फ्रेज और ओ डब्ल्यू एस मैं अभी जो क्लासेस ले रहा हूँ उसमें तो करवा ही रहा हूँ, लेकिन सबसे लास्ट में यानी एग्जाम से 10 या 15 दिन पहले हम आपको एक पीडीएफ या पीडीएफ टाइप या फिर 3-4 दिन की क्लास प्रोवाइड करवा देंगे, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यानी, यानी कि जो बार बार रिपीट जो होते हैं क्वेश्चंस इडियम फ्रेज और ओ डब्ल्यू एस के उसमें करा देंगे, ठीक है। बाकी अब क्या आता है, अब क्या बचा है इसमें, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, सब कुछ तो लगभग कवर हो गया। अगर कुछ बचा हो तो बता दीजिएगा। तो बिल्कुल देखिए मेनली आपका फोकस क्या होना चाहिए, रूल्स, रूल्स पे कम फोकस होना चाहिए, प्रैक्टिस पे ज्यादा फोकस होना चाहिए, ठीक है। रूल्स पे कम, ग्रामर की बात कर रहा हूं, और प्रैक्टिस पे ज्यादा, क्योंकि रूल्स आप पढ़ लोगे मुश्किल से एक चैप्टर को अगर लेके चलो तो 2 दिन में अब भी आप खत्म कर सकते हो। मैंने बताया 2 दिन में एक किसी भी चैप्टर को खत्म करके जितनी ज्यादा प्रैक्टिस हो सके उसकी आप प्रैक्टिस ज्यादा करो, क्योंकि उससे तो पता लगेगा कि कैसे इंप्लीमेंट हो रहा है रूल, ठीक है। तो प्रैक्टिस पे ज्यादा से ज्यादा ध्यान दीजिए। और टेस्ट सीरीज का मैं बता दूं आपको कि हमने टेस्ट सीरीज अपनी जो पीटीएस है लॉन्च कर दी है और बहुत सारे बच्चों ने उसमें एनरोल भी कर लिया है। तो अगर आपने भी एनरोल नहीं किया और आप एनरोल करना चाहते हैं तो आप उसमें एनरोल कर सकते हैं। मैं आपको वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। मैंने बताया ना कि प्रैक्टिस, आपने कहावत भी सुनी होगी, प्रैक्टिस मैन मेक्स परफेक्ट, यानी जो प्रैक्टिस है भगवान को सॉरी <laughs> मैन को परफेक्ट बनाती है, ठीक है। तो मेनली आपका प्रैक्टिस पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए। बाकी चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, कल मिलेंगे अगले अपने सेशन में। धन्यवाद। अच्छा, एक चीज़ और, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें क्या है कि एक चीज़ और मैं यहाँ पर सोच रहा था कि 15 दिन, जैसे आपके एग्जाम से 10 दिन पहले मैं सोच रहा हूँ कि हर टॉपिक को उसमें, जैसे मान लिया आपका आर्टिकल टॉपिक है, ठीक है, आर्टिकल का एक दिन में आर्टिकल को समा, एक दिन में तो होने वाला नहीं है, लेकिन इसकी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, कॉन्सेप्ट हैं, वो मैं डिस्कस करने की सोच रहा हूँ। आपके एग्जाम से 15 दिन पहले इन्हें मैं डिस्कस करूंगा, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं 10 से 15 दिन पहले। उससे क्या, 10 से 15 दिन पहले डिस्कस कर, अभी भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें क्या है, पूरा आपको रटना पड़ेगा, ठीक है। आप रटोगे तो, अब अभी से रटवा दूंगा तो भूल नहीं जाओगे, तो एग्जाम से 10-15 दिन पहले रटोगे तो भूलोगे नहीं, क्योंकि मेनली अगर पूरा थोरोली पढ़ोगे तो, तो पूरा टाइम लगता है, लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसे हम एक दिन में ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही सारे टॉपिक्स मैं आपको कराऊंगा 10 से 15 दिन पहले। तो चलिए इस वीडियो को समाप्त करते हैं और अपनी पढ़ाई कीजिए और लगे रहिए, बिल्कुल अपने एम को विजुअलाइज कीजिए यार। मतलब मोटिवेशन, कुछ बच्चे कहते हैं सर मोटिवेशन नहीं मिलता है हमें, तो अपने एम को विजुअलाइज कीजिए। जितना ज़्यादा आप अपने अपने तो उस तरीके से विजुअलाइज जितना करेंगे एम को, उतना ही ज़्यादा आपको मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। चलिए इस वीडियो को समाप्त करते हैं यहीं पे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। चलिए धन्यवाद।